Welcome friends to Pandit invest YouTube channel Pandit invest में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे आने वाले सप्ताह में NIFTY BANKNIFTY FINNIFTY की चाल कैसे रहेगी और प्लस कुछ चुनिंदा स्टॉक के बारे में चर्चा करेंगे। तो चर्चा करने से पहले सबसे पहले हम वर्ल्ड मार्केट, डाउ जोन्स और नास्डेक का चार्ट देख लें। तो दोस्तों ये नास डाउ जोन्स का चार्ट है, वीकली चार्ट आपको दिख रहा है और यहाँ पे कोई इस सप्ताह ने डोजी बनाया है और हालांकि मजबूती दिख रहा है मेरे को यहाँ पे डाउ जोन्स में और इसमें कोई वीकनेस ज़्यादा दिख नहीं रहा है। तो एक ऑल टाइम हाई बहुत ही पास है डाउ जोन्स का, जो सैंतीस हज़ार का आंकड़ा है, अभी फ़िलहाल चल रहा है आपका पैंतीस हज़ार चार सौ दस सोलह में। तो यहाँ से दो हज़ार पॉइंट का जंप हो जा सकता है डाउ जोन्स में। और वैसे भी जब तक ये इसके हाई के ऊपर अगर जाता है तो हम सैंतीस हज़ार का आंकड़ा हम डाउ जोन्स में देख पाएंगे। नास्डेक, नास्डेक में भी, नास्डेक में आज थोड़ा वीक, सप्ताह वीकनेस दिखाया है और हालांकि इसको वो इस कैंडल को जो बोलते हैं वीकली चार्ट में जो कैंडल बनाया है आज, ये इसको बोलते हैं डार्क क्लाउड कैंडल, जो प्रीवियस कैंडल को पूरा कवर कर चुका है और ये वीकनेस का संकेत दिख रहा है नास्डेक में। नेक्स्ट बात करते हैं यूएसडी आईएनआर का। तो अगर हम वीकली चार्ट देखें तो ऑल ये अभी भी उसी रेंज में फंसा हुआ है रुपीस और डॉलर। तो जब तक रुपीस लग रहा है इस बार ब्रेक, ब्रेकआउट करने के कगार पे है, अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो फिर जैसा जो जो आपका दिया एट्टी फाइव का टारगेट आप आने वाले छः महीने के अंदर देख सकते हैं यूएसडी आईएनआर में। तो रुपया अगर डेप्रिसिएट अगर होता है तो हमारा मार्केट फॉल कर, कर सकता है, तो इसके ऊपर आप नज़र बना के रखिएगा। अब हम बात करते हैं सेक्टोरियल मिड कैप के बारे में। ये आपका वीकली चार्ट है मिड कैप में और आज जो वीकली चार्ट का जो क्लोजिंग आया मिड कैप का, इसको बोलते हैं हैंगिंग मैन फॉर्मेशन। हालांकि ये वीकनेस संकेत है, लेकिन अभी कंफर्मेशन आना बाकी है। कंफर्मेशन वीकनेस तभी होगा जब प्रीवियस वीक में इसके लो के नीचे क्लोजिंग अगर दे, देता है तो ये mid cap sector slow down हो जाएंगे और फॉल यहाँ से आ सकती है। लेकिन अगर इसके ऊपर अगर ट्रेड करना शुरू किया तो न्यू हाई मिड कैप में और दिख सकता है और तेज़ी इसमें दिख सकता है। हालांकि अकॉर्डिंग टू इलियट वेव के अनुसार this is on third wave mid cap और इसमें अभी भी ऊपर जाने की बहुत क्षमता है, तो इसमें आप निवेशित रह सकते हैं कोई भी स्टॉक्स में जो मिड कैप है। ये वन टू एट थर्ड चल रहा है, थर्ड वेव में ऑलरेडी है और थर्ड वेव यहाँ से शुरू हुआ है। जब तक इस रेखा के फॉल ना करे, इस रेखा को ब्रेक ना करे, जब तक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है तब तक थर्ड वेव कंटिन्यू रहेगा। तो इस चैनल को आप बना कर रख सकते हैं। जैसे इस चैनल को ब्रेक करता है तो आप मिड कैप स्टॉक से निकल जाइएगा। तो अभी भी मजबूती दिखा रहा है इसमें मिड कैप स्टॉक्स में, और बहुत बहुत तेज़ी से सिलेक्टिव स्टॉक्स बहुत तेज़ी से भाग रहे हैं। नेक्स्ट आपका है निफ्टी हंड्रेड, इसमें वीकनेस शो कर रहा है। प्रीवियस कैंडल के नीचे क्लोजिंग आई है, न्यू लो बना है इस सप्ताह, तो इसमें आप सावधान रहें। स्मॉल कैप इंडेक्स में भी तेज़ी है, जैसे मिड कैप में, ये भी थर्ड वेव में है और इसमें ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने के कगार पे है। जो nearest all time high twelve thousand forty seven, that is twelve thousand fifty almost there. So सिर्फ चार सौ पॉइंट, तीन सौ पॉइंट दूरी दूरी ये बचा है, तो मेरे ख्याल से ये टच ब्रेकआउट कर जाएगा और, और ऊपर की टारगेट हम देख पाएंगे मिड स्मॉल कैप में। IT index अभी भी रेंज में फंसा हुआ है, जब तक इस रेंज को ब्रेकआउट नहीं करे तब तक साइडवेज मूवमेंट ही रहेगा। मेटल स्टॉक ऐसा लग रहा है कि वीकली चार्ट में ट्रिपल टॉप बना, बनाया है और यहीं पे रेजिस्टेंस फेस किया है मेटल स्टॉक। अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट देता है तो बहुत तेज़ी हम देखेंगे आने वाले सप्ताह में। ऑटो स्टॉक में भी आपका वीकनेस शो कर रहा है, बियरिश कैंडल फॉर्मेशन दिख रहा है और ये कंफर्मेशन किया, प्रीवियस कैंडल के नीचे क्लोज हुआ है और एक न्यू लो बना है, तो एक लोअर लो फॉर्मेशन यहाँ पे दिख रहा है अपने को, तो इसमें आप सावधान रहे ऑटो शेयर में। अगर इसके नीचे सप्ताह, इस सप्ताह अगर इसके नीचे ट्रेड करना शुरू करता है तो और गिरावट आ सकती है ऑटो इंडेक्स में, ऑटो सेक्टर शेयर में। नेक्स्ट है फार्मा स्टॉक, ये ब्रेकआउट दे चुका है, ऑल टाइम हाई पे है और ये थर्ड वेव में एंटर कर चुका है और, और भी तेज़ी बनने की संभावना है। तो आप जो भी फार्मा स्टॉक है सिलेक्टिव, वो जिस हालांकि सारे फार्मा स्टॉक अच्छे खासे गेन में बैठे हुए हैं और भी इसमें तेज़ी आएगी। जैसे ग्लेनमार्क मैंने बहुत पहले आपको टेलीग्राम चैनल में इसका इलियट वेव का चार्ट बना के दिया था, ये अभी भी थर्ड वेव में है और थर्ड वेव इसका हज़ार के ऊपर बारह सौ से तेरह सौ का टारगेट है हज़ार का ग्लेनमार्क, ग्लेनमार्क का, तो इसमें आप निवेशित रह सकते हैं। और भी शेयर्स है इसमें, तो आप इसको स्टडी कर सकते हैं इस फार्मा स्टॉक को।
नेक्स्ट आपका फिनेंशियल सर्विस, इसमें भी आपको वीकनेस शो कर रहा है, हालांकि ऑल ये ब्रेकआउट के ऊपर है, तो यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा, फिर से ये ब्रेकआउट दिख सकता है फिनेंशियल सर्विस में। नेक्स्ट आपका है एफएमजीसी सेक्टर, इसमें भी वीकनेस शो कर रहा है। प्रीवियस कैंडल के नीचे एक लो बनाया है, क्लोजिंग दिया है, और तो इसमें अगर इस सप्ताह इसके नीचे आज का लो के नीचे अगर क्लोजिंग ट्रेडिंग करना शुरू करता है तो इसमें भी एफएमजीसी सेक्टर में गिरावट देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट स्टॉक, नेक्स्ट सेक्टर है आपका एनर्जी सेक्टर। हालांकि इसमें कोई उतना वीकनेस नहीं है क्योंकि प्रीवियस कैंडल के नीचे क्लोजिंग नहीं दिया है, इसमें अभी रफ्तार बाकी है। रियल्टी सेक्टर में एक डार्क क्लाउड फॉर्मेशन देखने को मिला और एक डबल टॉप जैसा फॉर्मेशन क्रिएट किया है और इसको बोलते हैं डार्क क्लाउड क्लोजिंग, जो प्रीवियस कैंडल को पूरा कवर कर चुका है। अगर इस सप्ताह इसके नीचे क्लोजिंग देता है तो इसमें भी फॉल देखने को मिलेगा। जैसे रियल्टी स्टॉक है Sobha developers, DLF, Godrej properties, तो इसमें <clears throat> हालांकि इसमें भी करेक्शन हो चुका है ऑलरेडी, तो देखना पड़ेगा कि इस सप्ताह इसके इस कैंडल के नीचे अगर क्लोजिंग देता है तो फिर इस और गिरावट आपको देखने को मिलेगा। अगर यहाँ इस जब तक इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं होता है तब तक अपसाइड नहीं दिख सकता है। नेक्स्ट हम देखेंगे पीएसयू बैंक्स। पीएसयू बैंक में एक इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है और यहाँ पे भी एक डबल टॉप फॉर्मेशन दिख रहा है मेरे को। तो अगर कंफर्मेशन आना बाकी है, अगले सप्ताह इसके नीचे क्लोजिंग देता है प्रीवियस का, इसके नीचे इस कैंडल के नीचे इस कैंडल का जो लो है 4383, तो 4383 PSU index if close below this level then be alert. So there will be correction in the PSU banks also if uh, PSU index close below this level. Otherwise still the confirmation yet to come. So we can see sideways movement in PSU banks. So if a rally has to stop here, they should bounce back from here and should break this high. तो जब इसके हाई के ऊपर जाएगा तो पीएसयू बैंक में बहुत तेज़ी और बहुत तेज़ी से रफ्तार पकड़ेगी, तो इसमें ध्यान रखिएगा पीएसयू बैंक्स में स्टॉप लॉस आपका रहेगा 4383। अब चले बात करें निफ्टी की, तो निफ्टी ने आज ये वीकली चार्ट है, वीकली चार्ट एक बियरिश फॉर्मेशन शो कर रहा है। प्रीवियस कैंडल के नीचे क्लोज, प्रीवियस वीक के नीचे क्लोजिंग आया, न्यू लो बनाया और जो लो बनाया इस, इस सप्ताह जो दायरा था 500 पॉइंट का रेंज था, इस सप्ताह ने वीकली सेवनटीन थाउ-, nineteen thousand seven ninety five का हाई निफ्टी ने बनाया और लो बनाया 19,296 का, तो ऑलमोस्ट 500 पॉइंट्स का एक रे-, रैली स्विंग ट्रेडिंग हुआ है निफ्टी में इस सप्ताह। अगर आने वाले सप्ताह में हम बात करें डिटेल से तो वीकली चार्ट हम यहाँ देख सकते हैं। ये यहाँ पे nineteen nine nineteen thousand nine ninety two जो बनाया था, अभी इसको हाई इसके नीचे क्लोजिंग आई है लगातार दो सप्ताह। और आज का जो लो है, इस सप्ताह का जो लो है nineteen thousand two ninety six इसके नीचे अगर ट्रेडिंग करना शुरू करता है nineteen thousand two hundred ninety if trade Nifty below nineteen thousand two hundred ninety then we can see the next target will be 19,240 to 19,050 levels. तो इस रेंज में हम आपको निफ्टी देखने को मिलेगा। If Nifty able to if Nifty trade और close below 19,290 that is this week low then we can the next target on the downside will be 19,240 to 19,050 that is the target for Nifty for coming week. According to Elliott wave और इलियट वेव के बात करें तो इसका काउंट फिफ्थ वेव में एक एंडिंग डायगोनल फॉर्मेशन दिख रहा है मेरे को। ईडी ईडी क्या होता है? If you don't know what is ED ending diagonal then learn Elliott wave theory. आपको इलियट वेव थ्योरी सीखना पड़ेगा ईडी जानने के लिए। तो एक ईडी बन रहा है यहाँ पे ए बी सी, ये आपका वेव वन हुआ, फिर यहाँ पे ए बी सी बनेगा, फिर वेव टू बनेगा, और उसी प्रकार ए बी सी, फिर ए बी सी, फिर ए बी सी। ये फिफ्थ वेव का कैरेक्टर है एंडिंग डायगोनल। तो यहाँ पे एंडिंग डायगोनल का एक फॉर्मेशन दिख रहा है मेरे को। अगर मेरा अंदाज़ा सही हुआ तो एक लेग और नीचे जाने का पेंडिंग है। तो एक लेग जैसे यहाँ वेव सी यहाँ बना ए ए बी और वेव सी का पांच लेग होता है, तो यहाँ वन, तो एक लेग और बाकी है, वन टू थ्री फोर, ये फिफ्थ लेग बाकी है। तो ये फोर्थ वेव में अभी चल रहा है मार्केट, और इसका जो रेजिस्टेंस जोन जोन जो आ रहा है nineteen thousand five hundred, nineteen thousand five hundred seventy, fifty to seventy is a resistance zone for the Nifty. So उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास से लेके उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, nineteen thousand five fifty to nineteen thousand seventy five is the resistance zone for the Nifty. जब इसके ऊपर क्लोज देता है, if Nifty able to close above 19,575, then we can see the new rally and Nifty will go to the upside on the 20,000 level above. If Nifty break, uh, this week low 19,296, If break 19,296, then we can see 19,240 to 19,050 level on the downside. Even we can see 18,800 levels, that 18,888, that is the previous high. Okay, so this is the level for the Nifty for the coming week, because one leg is pending on the downside in Nifty according to Elliott Wave. तो Elliott Wave के अनुसार ये वेव वन, ये वेव वन, ये वेव टू, वेव थ्री कंप्लीट हो चुका है नौ हज़ार दो सौ छियानवे पे, nineteen thousand two twenty six. And today what we have saw, the upside rally is just a pullback, and then again we will fall on the next coming week, that is Monday on Tuesday. We can see another leg round of selling towards the 19,050 on the downside. <coughs> And then we can see upside rally because it is ending diagonal formation in the Nifty, uh, that is the A B C, again it will be A B C, A B and C will complete here, or, or this, uh, Bollinger Band lower range, that is the target of C, that is 19,240, or if, if break 19,240, then we can see 19,050 as a target near about. Okay, so this is the roadmap for the Nifty for the coming week. And if you see the for smaller time frame hourly chart, अगर hourly chart में देखें तो इसमें भी आपका ये वो वन टू थ्री फोर और फिफ्थ अभी पेंडिंग है। So if break, uh, on Monday, if break Nifty break below this level, that is this candle low 19,460. So mark the level 19,460, or today's low was 450, I think so. Yes, if break this level, then go short with a stop of 19,570. Your will stop loss, and your target will be 19,240 minimum, and then it will extend on the downside if accelerate or break below 19,240. अगर उन्नीस हज़ार दो सौ चालीस को ब्रेक तोड़ता है तो फिर उन्नीस हज़ार, अ, साठ और उन्नीस हज़ार पचास के लेवल हम देख पाएंगे आने वाले दिनों में। तो ये आपका रहा निफ्टी का व्यू। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कृपया लाइक करना ना भूलें। आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं, कृपया लाइक में कंजूसी ना करें। If you like then I will motivate and will give you the good stocks and good information, and don't forget to subscribe Telegram channel. Now we'll move to the Bank Nifty. Bank Nifty is the same case, and Bank Nifty broken the previous candle low, is showing evening, इसमें evening star formation Bank Nifty में दिख रहा है मेरे को।
This is called evening star formation. ये इवनिंग स्टार पैटर्न है। इवनिंग स्टार आपको पता नहीं है तो आप कैंडलस्टिक पैटर्न सीख लीजिए। If want to learn all this candlestick, इसको इस कैंडल क्या बोलते हैं, इसका स्ट्रेटजी क्या है, क्या मतलब होता है इवनिंग स्टार का, अगर आपको जानना है तो नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर में पिंग कीजिए। इसका स्टडी कोर्स होता है, आप उसको कोर्स सीख सकते हैं। शेयर मार्केट में अगर पैसा बनाना है तो उसको सीखिए, पहले शेयर मार्केट का टेक्निकल सीखिए, उसके बाद पैसा बनाइए। तो ये इसको बोलते हैं इवनिंग स्टार पैटर्न। और ये प्रीवियस कैंडल का जो लो था फोर्टी फोर सिक्स नाइन्टी फाइव, इसके नीचे क्लोजिंग आया है और Nifty break close below that previous candle low and also previous closing low, week low. So it is a bearish signal and the next target will be of course the midpoint of the Bollinger Band, that is 43,350, 43,500 is the target for the Bank Nifty for coming week. If Bank Nifty break or trade below today this week low, अगर इस सप्ताह का जो लो है 44 to 79, if trade below 44 to 79 or 270, then we can see the target 43,500 minimum. And if break below this level also, then we can see, uh, 41,000 on the downside. Okay, so be alert in Bank Nifty and Bank Nifty stock also, because POC index showing a evening star, Bank Nifty also showing evening star, तो दोनों पैटर्न सिमिलरिटी मिल रहा है और इसमें आपको अलर्ट रहना पड़ेगा बैंक निफ्टी के ऊपर। सो ये आपका वीकली हो गया। अब हम डेली चार्ट में देखें तो डेली चार्ट में भी आपका ए बी सी पैटर्न दिख रहा है मेरे को, जस्ट लाइक ये एंडिंग डायगोनल, तो इसमें भी आपका वही केस होगा, ए बी सी ए बी और एस सी। अब सी में भी पांच लेग होते हैं, अगर आपको इलियट वेव नहीं मालूम है तो इलियट वेव कोर्स कर सकते हैं। ये आपका वन टू थ्री, ये अभी जो गया फोर और फिफ्थ पेंडिंग है। तो फिफ्थ का जो टारगेट है आपका फोर्टी फोर थाउजेंड तो मिनिमम टारगेट मेरे को दिख रहा है, और उसके नीचे जो एक्सलेट अगर होता है तो forty three thousand five hundred will target on a down side for this. So this is a road map for the Bank Nifty for the coming week. And uh, now we go to smaller time frame. अगर smaller time frame देखें आवरली चार्ट में तो Bank Nifty just close above इसमें ए बी सी फॉर्मेशन दिख रहा है मेरे को, ए बी सी, और already done I think fourth wave complete हो चुका है। और आज का जो मूव था नीचे सेकेंड हाफ में, तो वन एंड टू ये फिफ्थ वेव का शुरुआत हो चुकी है। तो this can be one two three four and five. So ऐसा पैटर्न देखने को मिल सकता है। तो maybe gap down opening on Monday, if not if flat opening then uh, should not cross this candle high, that is 44,000 45,000 level. So 45,000 is the resistance zone for the Bank Nifty. If uh, close above only this level, that is today's high, आज का जो हाई है 45,117, that is 45,120 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो फिर हम बुलिश हो जाएंगे और फिर टारगेट जो रहेगा आपका 46 से 47,000 on the upside. So I will change my trading if Bank Nifty close above this level. अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो फिर हम ये टारगेट देखेंगे, फिर हम लॉन्ग हो जाएंगे शॉर्ट के बजाय। और इसके नीचे क्लोज आज का ऑलरेडी जो लो क्लोज हुआ था आज, तो क्लोज वाज लो जो बनाया था forty four five ninety five. So Bank Nifty trade below forty four five ninety, then we will go short and your target will be 43,500, that is 1000 points from there. Clear? So this is the roadmap for the Bank Nifty for the coming week. So this is the way of how to trade, uh, when to trade, when to go long, when to go short, okay, and when to keep stop loss. सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं अच्छा लगा तो कृपया लाइक करना ना भूलें। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं फिन निफ्टी में। फिन निफ्टी का अगस्त फिन निफ्टी देख लें। फिन निफ्टी में वही है आपका जस्ट लाइक बैंक निफ्टी, और ये व्यू चेंज हो चुका है। और इसमें भी वही करेक्शन है, एक दो तीन चार, अभी एक लेग पेंडिंग है इसमें, ए one two three four fifth, तो nineteen thousand 600 is the target for the Fin Nifty. If not able to close above this level, that is the today's high, आज का जो हाई है 20,050 के आसपास। So if Fin Nifty not able to close above 20,050, then we are heading towards the 19,600 minimum. Okay, if close above 20,100 level, then we can see upside and our target will be 20,800 on the upside in Fin Nifty. So this is the route or trade plan. Uh, if you can go short with us, if you if you are in long side, then keep your stop loss, that is today's low, that was the low was 19,852. 19,853. If you are holding the long, then put this stop loss. This is your stop loss 19,850. If Nifty break, if Fin Nifty break 19,850 during the trade and sustain below this level, इसके नीचे अगर ट्रेड करना शुरू करता है उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास, तो फिर हम उन्नीस हज़ार छः सौ और से लेके उन्नीस हज़ार चार सौ का आंकड़ा हम देख सकते हैं फिन निफ्टी में। Clear? So this is the road map for the Fin Nifty. चलिए हम कुछ बात करें हम स्टॉक्स के बारे में। पिछला सप्ताह मैंने आपको दिया था एलेम्बिक फार्मा, बहुत अच्छा रन, दस से पंद्रह परसेंट का अपसाइड देखने को मिला और भी अपसाइड बाकी है अभी, जैसे बने रहिए with stop loss marks Alembic Pharma. कुछ स्टॉक है मेरे को जो अच्छा लगा इस सप्ताह, बेहतरीन चाल दिखा, वो है इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस। बहुत अच्छा कैंडल इसमें बना है, वीकली कैंडल शानदार है। मंथली क्लोजिंग अगर इसका चार्ट देखें तो प्रीवियस मंथ लगातार continuously one two three four five, fifth month, it is the fifth month, so previous higher high बना रहा है ऑन मंथली बेसिस पे। तो ये, ये आप चार्ट आपको रडार में होना चाहिए और स्टडी पर्पस के लिए। इसमें आप एक ट्रेड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं जो प्रीवियस जो हाई बनाया था, इसका आप देखें यहाँ पे क्लियर कट ब्रेकआउट, ब्रेकआउट दिया है, इस ट्रेड लाइन के ऊपर क्लोजिंग दिया है। और जो अभी तो टारगेट जो निकल के आ रहा है, ये जो शूटिंग स्टार यहाँ बना था, ये रिसेंटली रेजिस्टेंस जोन है अभी है इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का, तो 180 के आसपास इस the resistance zone. अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, this is the 180 is the resistance zone. If close above this level, then we can see the new high 280 on the upside. Okay, so keep a close eye on India Bulls movement. Buy above 180. If close above this level, the target will be 100 points from there, and your stop loss will be to this current month's low. ये स्टॉप लॉस आपका रहेगा 139 will be your stop loss.
Okay, because it is very high beta stock, बहुत ही तेज तीव्र गति से ऊपर नीचे करता है, वोलेटाइल रहता है, तो इसमें सावधानी से आप ट्रेड करें, इंट्राडे ट्रेड ना करें, पोजिशनल बेसिस ट्रेड करें with stop loss. Next stock जो मेरे को अच्छा लग रहा है, उसके पहले एक देख लें इंडिया विक्स का हम चार्ट देख लें। इंडिया विक्स ने एक जस्ट एंडिंग एंगल फॉर्मेशन यहाँ दिख रहा है और एक ऊपर ब्रेकआउट करने की तैयार है India VIX on monthly chart. So we can see in India VIX to jump higher and we can see India VIX on coming days to move till 18 rupees, 18 अभी 10 चल रहा है, अर्थात 18 पॉइंट हम दे सकते हैं इंडिया विक्स में आने वाले महीनों में। The next stock will be Hindalco, uh, sorry, Hind Copper. Beautiful chart and it's a clear cut breakout and it's close above previous month high and trading previous above previous month high. But there is a resistance zones here. यहाँ एक रेजिस्टेंस जोन दिख रहा है मेरे को हिंड हिंद कॉपर में, दैट इज 161 के आसपास। तो अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, if close above 161 then we can see much higher and your next target will be 200 in Hind Copper. It is a part of FNO. So for long term, for short term is a beautiful stock. Already I am recommended at level of 30 in 2020 20. इस लेवल पे रिकमेंड किया गया था और बहुत अच्छा अपसाइड गया। तो ये सेकेंड वेव कंप्लीट हो चुका है, थर्ड वेव में है according to Elliott wave. So you can hold for long term. So this is the wave 1, this is wave 2 and this is wave 3 on the upside, and more upside will come on Hind Copper. So keep an eye on Hind Copper. So if, if you are holding, then keep your stop loss. Your stop loss will be this, uh, इस महीने का जो लो है, that is 140 will be your stop loss on closing basis. 140 on closing basis में stop loss होना चाहिए। If you don't have the Hind Copper, then wait, let close above 161, then buy it with the same stop loss. Okay, and target will be definitely 200 is the minimum. अगर इसके ऊपर जाता है तो फिर मैं आके अपडेट करूँगा। नेक्स्ट स्टॉक जो है आज जो ब्रेकआउट दिया इस महीना, इस सप्ताह, वो है लॉरेस लैब केमिकल। आपको पता ही है लॉरेस लैब 2020 में क्या धूम मचाया था। अब ये फिर से धूम मचा सकता है कि नहीं देखेंगे।
हालांकि डेली में एक हैंगिंग मैन फॉर्मेशन दिया है तो थोड़ी थकावट लग रहा है मेरे को, लेकिन वीकली चार्ट में ब्रेकआउट दे चुका है। मंथली चार्ट बहुत ही अच्छा है। तो जो इमीडिएट रेजिस्टेंस पॉइंट जो आ रहा है, अगर आज का जो हाई है, today's high that is 395, 394, if close above 395 then we can see the target of 430 on on the upside in Laurus Lab. So इसमें बाई करें above 395, above 395 and definitely your stop loss will be this candle's low. आपका स्टॉप लॉस रहेगा 352 on closing basis, 350 will be your stop loss. और 430 is the minimum target on the upside. इसमें आप लॉन्ग टर्म बने रह सकते हैं। लॉन्ग टर्म अगर रहना चाहते हैं तो इस कैंडल का जो लो है, that previous month low, that is 320, 320 का क्लोजिंग स्टॉप में आप लॉन्ग टर्म निवेशित रह सकते हैं। और इस जैसे ही 450 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो प्रीवियस हाई 600 भी हम देख सकते हैं लॉरस लैब में। नेक्स्ट स्टॉक जो मुझे अच्छा लग रहा है इस सप्ताह, आने वाले सप्ताह में, वो है वोल्टास। ये भी एफ एन ओ का पार्ट है। सारे जो मैंने बताया वो सभी एफ एन ओ के पार्ट है। तो एफ एन ओ में आप ट्रेड ना करें, ये आपको लॉन्ग टर्म के लिए बता रहा हूँ। और वोल्टास अभी जस्ट ब्रेकआउट दिया है, कोशिश कर रहा है। और यहाँ पे अकॉर्डिंग टू मंथली चार्ट ये मॉर्निंग स्टार पैटर्न इसको बोलते हैं। ये मॉर्निंग स्टार पैटर्न क्या होता है अगर जानना है तो आप कैंडलस्टिक स्ट्रेटजी आप इसको सीख सकते हैं। बस नीचे दिए हुए नंबर में आप व्हाट्सएप नंबर में इसको आप पिंग कीजिए, आप उसका डिटेल, सारे कोर्स का डिटेल आपको मिल जाएगा। तो वोल्टास अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है 832, if close above 832, close above 832, then we can see much higher upside and target will be 950. Your stop loss will be this candle low, that is the low of this candle 800, 780. So stop loss will be 780. 780 का स्टॉप लॉस में आप इसमें निवेशित रह सकते हैं लॉन्ग टर्म बेसिस। आपका टारगेट रहेगा मिनिमम टारगेट 950। अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो फिर हम 1000 के ऊपर देख पाएंगे और ऑल टाइम हाई जो है 1350 के ऊपर उसको हम करोड़ देख सकते हैं। Thirteen forty seven is all time high तो इसके ऊपर हम वोल्टास को आने वाले सालों में देख पाएँगे। So this is the one two three four four stock I given you बहुत are in F N O में भी है। तो इसको आप ध्यान से आप निवेश स्टडी करें और इसमें निवेश कर सकते हैं विद स्टॉप लॉस और thank you for watching अगर अच्छा लगा वीडियो ज़रूर लाइक करें। अगर पचास लाइक आता है तो मैं और भी स्टॉक लेके आऊँगा आने वाले सप्ताह में। Thank you for watching it.